अगर आप ऑफ ग्रिड सोलर प्रोजेक्ट लगवाने की सोच रहे हैं तो मैं आपको अभी बता दूँ, सोलर पैनल सबसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट नहीं होता ऑफ ग्रिड सिस्टम में, solar battery सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। ऐसा क्यों? आप खुद सोचिए, एक सोलर पैनल अगर आप लगाएंगे, मान लीजिए आप बढ़िया से बढ़िया एडवांस सोलर पैनल भी लगाते हैं लाइक बाई फेशियल या हाफ कट, वो आपको कितने का पड़ेगा? अट्ठारह हज़ार, बीस हज़ार का। और उसकी परफॉर्मेंस वारंटी कितनी होती है? किसी भी ब्रांड का आप लीजिए, 25 साल की परफॉर्मेंस वारंटी आपको मिलती है। यानी कि एक बार आप लगाइए, 25 साल तक वो काम करेगा, बेशक उसकी एफिशिएंसी थोड़ी कम हो जाए लेकिन वो काम करेगा। लेकिन Solar Battery आप देखिए, अगर आप मार्केट में 150 एच की एक Solar Battery भी लेने चाहते हैं, चाहे किसी भी ब्रांड की आप लीजिए, लगभग पंद्रह से सोलह हज़ार रुपये उसकी कॉस्टिंग पड़ती है। अब आप देखिए कि इनकी लाइफ कितनी होती है, इन पर आपको वारंटी मिलेगी पाँच छः साल, सात साल, उसके एक दो साल ऊपर और आप इनकी लाइफ लगा लीजिए, मतलब दस साल के बाद आपको Solar Battery चेंज करनी ही पड़ेगी। यानी कि अगर आपने एक बड़ा प्रोजेक्ट लगवाया जहां पर आपने पाँच या छः सोलर बैटरीज लगवाई तो उनकी कॉस्ट ऐड कीजिए, दस साल बाद वो बैटरी दोबारा आपको चेंज करनी पड़ेगी तो उतनी ही कॉस्ट दोबारा पड़ जाती है। यानी कि सोलर पैनल से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है Solar Battery. ऐसे में आप कोई भी प्रोजेक्ट लगाइए कितने भी किलोवाट का, बैटरी हमेशा बढ़िया चूज़ कीजिए। कैसे चूज़ करेंगे उसमें कुछ पॉइंट्स आपको ध्यान में रखने होते हैं, लेकिन जब तक आपको कोई बताएगा नहीं आपको पता नहीं चलेगा। इसलिए मैं आज ये video बना रहा हूँ आप लोगों की हेल्प करने के लिए। इस video को मैं काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव बनाऊंगा, इतनी जानकारी आपको दूंगा कि आप एक बैटरी एक्सपर्ट बन चुके होंगे। इस video में मैं आपको टॉप फाइव ब्रांड की सोलर बैटरीज दिखाऊंगा। इन ब्रांड की बैटरीज को मैंने टॉप फाइव में क्यों रखा है वो सारे पॉइंट्स आपको बताऊंगा, और कोई भी बैटरी खरीदते समय आपको कौन सा पॉइंट ध्यान में रखना है वो सारे पॉइंट्स आपको बताऊंगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए video को शुरू करते हैं। सबसे पहले बिल्कुल बेसिक पॉइंट से बात कर लेते हैं कि कितनी टाइप की सोलर बैटरीज मार्केट में अवेलेबल हैं। तो प्राइमरीली दो टाइप की ही सोलर बैटरीज आपको मार्केट में अवेलेबल मिलेंगी। एक होती है लेड एसिड बैटरीज और दूसरी होती है lithium ion batteries. Lithium ion batteries काफ़ी न्यू कॉन्सेप्ट है, अभी मार्केट काफ़ी नई है उस कॉन्सेप्ट के लिए। अभी इतनी ज़्यादा बैटरीज हमें देखने को नहीं मिलती, जो मिलती हैं उनमें काफ़ी सारे ड्रॉबैक हैं, काफ़ी एक्सपेंसिव हैं। तो जब धीरे धीरे वो मार्केट में आएंगी उनके बारे में बात करेंगे। लेकिन लेड एसिड बैटरीज की अगर हम बात करें तो उनमें भी दो टाइप होते हैं, एक होती है फ्लैट प्लेट बैटरीज, दूसरी होती है टॉल ट्यूबुलर बैटरीज। इनमें से बढ़िया कौन है? तो मैं आपको बता दूं, फ्लैट प्लेट बैटरीज जो होती हैं वो सस्ती होती हैं, स्लो चार्ज करती हैं और वो होती हैं शॉर्टर पावर कट्स के लिए, यानी कि लंबे समय तक वो नहीं चलती। लेकिन वहीं पर अगर हम टॉल ट्यूबुलर बैटरीज की बात करें तो बेशक वो एक्सपेंसिव होती हैं फ्लैट प्लेट बैटरीज के मुकाबले, लेकिन काफ़ी बढ़िया होती हैं, उनकी परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी होती है और लंबे ड्यूरेशन के लिए उनको यूज़ किया जाता है। अब यहाँ पर सोलर प्रोजेक्ट की हम बात करें तो यहाँ पर हमें लंबा ड्यूरेशन ही कंसीडर करना होगा। क्यों? क्योंकि अगर आप ऑफ ग्रिड प्रोजेक्ट लगा रहे हैं तो डेफिनेटली आपका जो माइंडसेट है वो ये है कि रात के टाइम आपका जो लोड है वो बैटरी के अंदर जो चार्ज स्टोर्ड है, जो करंट स्टोर्ड है, उस पर चले। और रात कितनी लंबी होती है, शाम को सात आठ बजे के बाद अंधेरा स्टार्ट हो जाता है, उसके बाद सुबह चार पाँच बजे तक अंधेरा रहता है। तो यानी कि आपको दस घंटे के आसपास लगभग वो बैकअप चाहिए। तो ऐसे में टॉल ट्यूबुलर बैटरीज एक बेस्ट ऑप्शन है। टाइप्स ऑफ बैटरीज के बाद अब बात कर लेते हैं उन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की जो Solar Battery खरीदते समय आपको ध्यान में रखने होते हैं। इसमें सबसे पहला सवाल तो हर किसी के दिमाग में यही होता है कि भाई कितने ए एच की बैटरी खरीदनी है। सबसे पहले तो आपको समझना पड़ेगा ए एच क्या होता है। ए एच की फुल फॉर्म होती है एम्पेयर आवर। इसका मतलब होता है कि आपकी जो बैटरी है वो कितना लोड चला सकती है और कितने घंटों तक चला सकती है। तो आप अपने घर का पहले लोड कैलकुलेट कीजिए, टोटल कितना लोड आपको चलाना है। सबकी रिक्वायरमेंट अलग-अलग होती है, कुछ को पंखे चलाने हैं, कुछ को कूलर चलाने हैं, कुछ को एसी भी चलाना है, हैवी लोड चलाना है। तो आप देखिए आपका लोड कितना है और आपको कितने घंटों तक चलाना है। मान लीजिए आप 500 वॉट का लोड चलाना चाहते हैं, ये एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपको समझा रहा हूँ। मान लीजिए आपके घर का 500 वॉट का लोड है जो आप चलाना चाहते हैं और आप सारी रात उनको चलाना चाहते हैं जब अंधेरा हो जाता है और मॉर्निंग में जब सूरज निकलता है तब तक। तो मान लीजिए 10 घंटे आप उसको चलाना चाहते हैं, तो क्या हुआ, 500 वॉट को आपको 10 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, कितना बन गया 5000 वॉट, यानी कि 5000 वॉट आपको टोटल चलाना है। इसको आपको डिवाइड करना पड़ेगा 12 से। 12 से क्यों? क्योंकि जो आपकी Solar Batteries होती हैं ये 12-12 वोल्ट की बैटरीज होती हैं। तो आप 12 से डिवाइड कीजिए। जब आप 5000 वोल्ट को 12 से डिवाइड करेंगे तो लगभग 400 सवा चार सौ के आसपास आपको एक नंबर मिलेगा। तो आपको जो बैटरी चाहिए वो इतने एच की होनी चाहिए, 400 से सवा चार सौ एच की होनी चाहिए। अब मार्केट में तो आपको 400 से सवा चार सौ एच की बैटरी नहीं मिलेंगी, मार्केट में आपको ऐसे मिलती हैं जैसे डेढ़ सौ एच, दो सौ एच। तो आप क्या कर सकते हैं, या तो दो सौ एच की आप दो बैटरी ले लीजिए या फिर डेढ़ सौ डेढ़ सौ एच की आप तीन बैटरी ले लीजिए। तो यहाँ पर आपको दो चीज़ें पता चलती हैं, घर के लोड के हिसाब से कितने एच की आपको बैटरी लेनी है। फिर लोग पूछते हैं एक बैटरी लें या दो बैटरी लें। जब आपका लोड ज़्यादा है, जैसा अभी मैंने दिखाया आपको 400 एच का नंबर आया था, तो 400 एच की बैटरी तो नहीं मिलेगी, तो वहाँ पर आपको दो बैटरी लेनी पड़ेगी दो सौ दो सौ एच की। तो इस हिसाब से आपको कैलकुलेट करना होता है। इसके बाद जो अगला पॉइंट आपको ध्यान में रखना है वो है बैटरी की वारंटी। तो ये बात वीडियो के शुरू में भी मैं आपको बता चुका हूँ, सोलर पैनल से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है Solar Battery, और अगर उसकी वारंटी ही कम है तो डेफिनेटली उसकी लाइफ भी कम होगी। तो हमेशा कोशिश कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा वारंटी वाली Solar Battery लीजिए, क्योंकि उसकी वारंटी ज़्यादा होगी तो इसका मतलब बैटरी की बिल्ड क्वालिटी भी अच्छी है, उसकी लाइफ भी डेफिनेटली ज़्यादा होगी। और लास्ट पॉइंट जो आपको ध्यान में रखना है वो है ब्रांड। तो आपको पता होगा इंडिया की जो बैटरी इंडस्ट्री है इसमें काफ़ी सारे ब्रांड्स के नाम आते हैं, लेकिन आपको इसमें से कुछ पॉइंट्स देखने होंगे, यानी कि वो ब्रांड कितने साल से इस इंडस्ट्री में है, उनकी बैटरी की क्वालिटी कैसी है, इसके अलावा उनका सर्विस नेटवर्क कैसा है, कल को अगर आपको कोई इशू आता है तो क्या आपको ईजिली सर्विस मिल जाएगी। ये सारी बातें ओवरऑल एक ब्रांड की इमेज क्रिएट करते हैं और आपको उस इमेज को ध्यान में रखते हुए अपना ब्रांड चूज करना है। अब जबकि आपको ये सारे पॉइंट्स पता है तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। मैं आपको टॉप फाइव Solar Batteries दिखाता हूँ अलग अलग ब्रांड की तरफ से और उनके प्राइस भी आपको बताऊंगा। टॉप फाइव Solar Batteries की लिस्ट में नंबर वन पोजीशन पर मैंने रखी है Eastman कंपनी की सोलर टॉल ट्यूबुलर बैटरीज। इनकी अगर मैं बैटरी रेंज की बात करूं तो 100 ए एच से इनकी Solar Battery स्टार्ट हो जाती है और जो मैक्सिमम आपको मिलेगी वो मिलेगी 250 ए एच की।
अब अगर आपको नहीं पता है तो मैं बता दूं, इंडिया में किसी दूसरे ब्रांड की 250 एच की सोलर टॉल ट्यूबुलर बैटरी 12 वोल्ट में आपको नहीं मिलती। सिर्फ Eastman इकलौती ऐसी कंपनी है जिनकी 250 एच की बैटरी अभी की डेट में मार्केट में अवेलेबल है, जो कि काफ़ी बड़ा साइज हो जाता है। वारंटी की अगर मैं बात करूं तो 120 मंथ यानी कि 10 साल की वारंटी ये अपनी सोलर बैटरीज पर प्रोवाइड कर रहे हैं, जिसमें कंडीशन भी है। कंडीशन ये है कि 60 मंथ्स की यानी कि 5 साल की तो आपको नॉर्मल वारंटी मिलेगी और उसके ऊपर 60 मंथ्स यानी कि 5 साल की आपको प्रो रेटा वारंटी मिलेगी। जो फर्स्ट 60 मंथ्स हैं उसमें भी अगर पहले साल में आपकी बैटरी ख़राब होती है तो ऐसे में आपकी बैटरी रिप्लेस होगी, प्लस आपको 1500 रुपीज़ कंपनी की तरफ से कंपनसेशन मिलेगा। और उसके बाद के 4 साल में अगर बैटरी ख़राब होती है तो सिर्फ बैटरी रिप्लेसमेंट होगी। और बाद के जो 60 मंथ्स हैं यानी कि लास्ट 5 ईयर्स जो हैं उसमें प्रो रेटा बेसिस की वारंटी आपको मिलती है, यानी कि अगर बैटरी ख़राब होती है तो आपकी बैटरी रिप्लेस हो जाएगी, लेकिन बदले में एक अमाउंट आपको पे करना पड़ेगा। तो मैं आपको बता दूं, सोलर की अगर हम बात करें तो दूसरे किसी भी ब्रांड की तरफ से आपको 120 मंथ की वारंटी नहीं मिलती है। सबसे ज़्यादा वारंटी Eastman कंपनी की तरफ से ही आपको मिल रही है। यही दो रीज़न थे जिनकी वजह से मैंने इनकी बैटरी को नंबर 1 पोजीशन पर रखा है। सबसे पहले तो 250 एच यानी कि इतनी हाई पावर की बैटरी आपको मिल रही है, और दूसरी सबसे ज़्यादा वारंटी वाली बैटरी आपको मिल रही है। चाहे प्रो रेटा वारंटी हो, लेकिन बैटरी काफ़ी ज़्यादा ये दे रहे हैं, और इतनी वारंटी तभी कोई कंपनी दे पाती है जब उनको अपनी प्रोडक्ट पर, अपनी क्वालिटी पर भरोसा हो। तो जब वारंटी ही 10 साल की आपको मिल रही है तो आप इसकी लाइफ एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि 10 साल से ज़्यादा की इसकी लाइफ आपको मिल जाएगी। अब मैं आपको बता दूं, कोई भी ब्रांड है जब वो अपनी बैटरी बनाते हैं तो सबका प्रोसेस लगभग सेम होता है बैटरी बनाने का, लेकिन जो केमिकल कंपोजिशन वो यूज़ करते हैं वो हर ब्रांड की अलग-अलग हो जाती है और उनकी केमिकल कंपोजिशन पर डिपेंड करता है कि उनकी बैटरी कितनी बढ़िया है। Eastman कंपनी ने जो इतना कॉन्फिडेंस दिखाया है कि वो अपनी solar battery के ऊपर इतनी ज़्यादा वारंटी प्रोवाइड कर रहे हैं, वो डेफिनेटली इसलिए क्योंकि इनकी बैटरी जो है वो काफ़ी हाई परफॉर्मेंस हो जाती है, हैवी लोड पर काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस देती है, हायर लाइफ साइकिल है और एक्स्ट्रा बैकअप आपको प्रोवाइड करती हैं। तो Eastman की solar battery को नंबर 1 पोजीशन पर रखने का रीजन यही था कि इनकी वारंटी सबसे ज़्यादा है, बैटरी की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है और पैन इंडिया सर्विस नेटवर्क है इनका। ये कोई छोटा मोटा ब्रांड नहीं है, इंटरनेशनल ब्रांड है, तो पैन इंडिया सर्विस नेटवर्क आपको मिल जाता है। अगर आपको ये बैटरीज बाय करनी है तो आप 3 तरीके से बाय कर सकते हैं। सबसे पहला, आपको आपकी स्क्रीन पर एक फ़ोन नंबर दिख रहा होगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी ये नंबर आपको मिल जाएगा, या तो आप डायरेक्ट इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं या फिर आप इनकी वेबसाइट पर जाकर विजिट कर सकते हैं, उसका लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। या फिर आप अपने घर के आसपास कोई लोकल डीलर या डिस्ट्रीब्यूटर जो Eastman कंपनी की सोलर बैटरीज प्रोवाइड कर सके, आप उन्हें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। नंबर 2 पोजीशन पर हमारी लिस्ट में है Luminous ब्रांड की सोलर टॉल ट्यूबुलर बैटरी। इनकी अगर मैं बैटरी रेंज की बात करूं तो 20 एएच से इनकी solar battery रेंज स्टार्ट हो जाती है और मैक्सिमम जो आपको मिलेगी वो 200 एएच की मिलेगी। तो जैसा कि अभी मैंने बताया, Eastman की जो 250 एएच की solar battery है वो हाईएस्ट है उतने साइज़ की बैटरी आपको किसी भी ब्रांड की तरफ से नहीं मिलेगी। Luminous की 220 एएच की बैटरी आती है, लेकिन वो सोलर सेगमेंट में नहीं है। सोलर सेगमेंट में इनकी 200 एएच सबसे टॉप रेंज है। वारंटी की बात करूं तो मैक्सिमम 60 मंथ्स की ही ये वारंटी प्रोवाइड कर रहे हैं। इसमें कोई टर्म्स एंड कंडीशंस नहीं है। अगर आपकी बैटरी ख़राब होती है तो बैटरी रिप्लेस हो जाएगी, लेकिन सिर्फ 60 मंथ्स की ही वारंटी है। लाइफ एक्सपेक्टेंसी की अगर हम बात करें तो 60 मंथ्स की ये वारंटी दे रहे हैं, यानी कि 5 साल की ये वारंटी दे रहे हैं। उसके ऊपर आप मान सकते हैं 2-3 साल ये बैटरी और चलेगी, तो 7 टू 8 ईयर्स इसकी लाइफ एक्सपेक्टेंसी आप कह सकते हैं। नंबर थर्ड पोजीशन पर मैंने रखी है Exide कंपनी की सोलर टॉल ट्यूबुलर बैटरीज। इनकी अगर हम बैटरी रेंज की बात करें तो Luminous की तरह ही इनकी जो बैटरी रेंज है वो 20 एएच से स्टार्ट हो जाती है और 200 एएच की मैक्सिमम बैटरी आपको मिलेगी। वारंटी की बात करूँ तो 60 मंथ्स यानी कि 5 साल की वारंटी इन पर भी आपको मिलती है। लाइफ एक्सपेक्टेंसी मैं कहूँ तो सेवन टू एट ईयर्स की लाइफ एक्सपेक्टेंसी है इन बैटरीज की। नंबर फोर पोजीशन पर मैंने रखी है Okaya ब्रांड की सोलर बैटरीज। अब जिन लोगों को नहीं पता है मैं बता दूं, Okaya माइक्रोटेक का ही एक पार्ट है और इनकी जो बैटरी रेंज है वो भी सेम है ट्वेंटी ए से टू हंड्रेड ए एच की। वारंटी इन पर भी पाँच साल की मिलती है और लाइफ एक्सपेक्टेंसी इसमें भी आप सेवन टू एट ईयर्स कह सकते हैं। Okaya ब्रांड का जो ज़्यादातर नाम चलता है बैटरीज के मामले में वो ऑटोमोटिव बैटरीज में आपने काफ़ी ज़्यादा इनका नाम सुना होगा। तो ऑटोमोबाइल्स में सबसे ज़्यादा जो बैटरीज यूज़ होती हैं वो Okaya ब्रांड की ही यूज़ होती हैं। आज की हमारी इस लिस्ट में लास्ट पोजीशन पर मैंने रखी है यूटीएल ब्रांड की सोलर बैटरीज। इनकी जो बैटरी रेंज है वो फोर्टी ए एच से लेकर टू हंड्रेड ए एच के आसपास आपको मिलेगी। वारंटी की अगर मैं बात करूं तो अप टू सिक्सटी मंथ्स की वारंटी आपको इनकी बैटरीज पर भी मिलती है और लाइफ एक्सपेक्टेंसी की बात करूं तो सेवन टू एट ईयर्स की लाइफ एक्सपेक्टेंसी है। तो आपको मैंने पांच ब्रांड दिखाए जिसमें इंडिया के टॉप ब्रांड्स भी शामिल हैं और आपने देखा कि किस तरीके से सब पर आपको सेम वारंटी मिल रही है, लाइफ एक्सपेक्टेंसी भी उसी हिसाब से सेम हो जाती है और साइज़ भी लगभग सेम मिलता है। Eastman को नंबर वन पर इसीलिए रखा गया है क्योंकि उनकी जो बैटरी का साइज़ है वो काफ़ी ज़्यादा आपको मिलता है और वारंटी वो डेफिनेटली सबसे ज़्यादा प्रोवाइड कर रहे हैं। तो ये थी छोटी सी वीडियो सोलर बैटरीज के ऊपर। मैं वीडियो को छोटा बनाना चाहता था बट I know कि ये थोड़ी सी लंबी हो गई होगी, लेकिन अगर आपको इसकी इन्फॉर्मेशन बढ़िया लगी, वीडियो अच्छी लगी तो कोई बात नहीं, वीडियो को बेशक लंबा हो जाने दीजिए। अगर आपको ऐसी वीडियोज़ देखना पसंद है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। पास्ट में भी काफ़ी सारी वीडियोज़ मैंने बनाई है, बैटरी बिजनेस के ऊपर वीडियो बनाई है, बैटरी मैन्युफैक्चरिंग का लाइव प्रोसेस कवर करते हुए वीडियो बनाई है। तो अगर आपको ऐसी वीडियोस देखना पसंद है बैटरीज के ऊपर, इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज के ऊपर, सोलर अप्लायंसेज के ऊपर, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं क्योंकि ऐसी ही वीडियोज़ मैं बनाता रहता हूँ। बाकी इस वीडियो को आप चाहें तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके अपने सवाल ज़रूर पूछिए अगर आपके कुछ सवाल हैं इस टॉपिक से रिलेटेड तो। Thank you for watching the video. Good bye.